प्यारे बच्चों, एक बार फिर से आप सभी का हमारे YouTube channel learning universe में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपके सामने सातवीं क्लास की वर्कशीट नंबर 24 को लेकर हाजिर हुए हैं। ये वर्कशीट आपकी 21 दिसंबर के लिए है। बच्चों, जैसा कि आपको पता है, ये आपकी जो सोशल वर्क, सामाजिक विज्ञान यानी सोशल वर्क की वर्कशीट है, ये इतिहास से संबंधित है और मुग़ल साम्राज्य के बारे में हम इसमें पढ़ेंगे। इससे पहले इसी मुग़ल साम्राज्य से संबंधित आपने बाबर के बारे में, हुमायूं के बारे में, शेरशाह सूरी और मुग़ल साम्राज्य का स्थापना कैसे हुई थी, काफ़ी सारी चीज़ें आप पढ़ चुके हैं। तो अगर आपने वो पिछली वर्कशीट नहीं पढ़ी है तो आप हमारी जो प्लेलिस्ट है उसमें जाएंगे, सिक्स टू एट की जो प्लेलिस्ट है वहाँ पे सेवन्थ क्लास की वर्कशीट आप सर्च करिएगा तो वहाँ आपको मिलेगी, जिसमें हमने काफ़ी डिटेल में मुग़ल वंश के बारे में, मुग़ल साम्राज्य के बारे में पढ़ाया है। तो आज का जो हमारा जो मुग़ल साम्राज्य में टॉपिक है, जिस राजा के बारे में पढ़ेंगे वो अकबर महान के बारे में है। तो उसके बारे में हम चलते चलिए पढ़ते हैं। अब यहाँ पे देखिए, सबसे पहले लिखा गया है कि निम्नलिखित संकेतों के आधार पर मुग़ल बादशाह की पहचान कीजिए। आपको मुग़ल बादशाह के बारे में कुछ संकेत दिया गया, उस पर पहचान करना है। क्या संकेत दिया गया है कि तेरह वर्ष की आयु में बादशाह बना, सुलह कुल की स्थापना की, बैरम खां मेरे संरक्षक थे। यानी आप जानते हैं कि जो बैरम खां हैं वो संरक्षक किसके थे? सुलह कुल की नीति, सुलह कुल की नीति यानी जो अकबर जो है इसकी नीति थी। और तेरह वर्ष की आयु में चूँकि इसके पिता की जो अकस्मात मृत्यु हुई थी हुमायूं की, सीढ़ियों से गिरते हुए, जो कि आपने पिछली वर्कशीट में पढ़ा था तो हमने बताया था, तो इस कारण से तेरह वर्ष की आयु में ही इसको बादशाह बना दिया गया था। तो ये अकबर के बारे में है। यहाँ देखिए बताया जा रहा है, आप अवश्य मुगल बादशाह अकबर की बात कर रहे हैं। आइए अब हम बादशाह अकबर के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं। तो बच्चों अब देखिए अकबर के बारे में क्या-क्या जानकारियाँ हैं वो यहाँ डिटेल में दी गई हैं और इसको हम अच्छे से समझाएंगे। पहला क्या है, 1556 और 1570 के समय अकबर अपने संरक्षक बैरम खां और अपने घरेलू कर्मचारियों से स्वतंत्र हो गया। अब देखिए 1556 में तो बादशाह बना था, लेकिन तब वो कितने वर्ष का था? तेरह वर्ष का था। लेकिन 1570 तक आते आते बैरम खां और उसके जो कर्मचारी थे, यानी जिनके अंतर्गत रह के वो संरक्षण में पल रहा था, उनसे स्वतंत्र हो गया, यानी उनसे अब स्वतंत्र होके वयस्क हो गया था, तो खुद निर्णय लेके काम करने लगा था। उसने क्या, उसने सूरी और अन्य अफगान निकटवर्ती राज्यों मालवा और गोंडवाना तथा उन अपने सौतेले भाई मिर्ज़ा हाकिम और उज़्बेकों के विद्रोह को दबाने के लिए सैन्य अभियान चलाए। क्योंकि पहले वो छोटा था और उसको उतनी तेरह वर्ष का था, तो उसको सत्तर यानी चौदह साल में, यानी जो यानी आप अगर तेरह में चौदह जोड़ेंगे तो हो जाएगा कितने, सत्ताईस साल। तो सत्ताईस साल की उम्र तक आते आते जब वो पूरा वयस्क हो गया, उसको राजकाज और अब अपना राज कैसे चलाना है, किस पे विजय, विजय हासिल करनी है, ये सारी चीज़ें जब अकबर ने समझ ली तो उसने अपने राज्य को बढ़ाना शुरू किया। गोंडवाना, मालवा और उसके जो सौतेला भाई था मिर्ज़ा हाकिम और उज़्बेकों का जो विद्रोह हो रहा था उनको दबाने के लिए उसने युद्ध लड़े, सैन्य अभियान चलाए। पंद्रह सौ अड़सठ में सिसोदिया की राजधानी चित्तौड़ और पंद्रह सौ उनहत्तर में रणथंभौर पर कब्जा किया। उसने क्या किया, पंद्रह सौ अड़सठ में जो चित्तौड़ पर और उनहत्तर में रणथंभौर पर, यानी जो राजपूत शासक थे उन पर कब्जा किया। पंद्रह सौ सत्तर और पचासी के समय गुजरात के विरुद्ध उसने सैनिक अभियान चलाए। किसने? अकबर ने। तो ये डेट बस जो याद रखना, आपके किताब में आपका जब दी हुई है, आपका जो पेपर आएगा उसमें एक नंबर के प्रश्न ऐसे पूछे जा सकते हैं। मिर्ज़ा हाकिम की मृत्यु के पश्चात काबुल को भी उसने अपने राज में मिला लिया। अब मिर्ज़ा हाकिम उसका सौतेला भाई यानी उस था, तो उसने काबुल को क्या किया, अपने अधिकार में मिला लिया। वहाँ का राजा मिर्ज़ा मिर्ज़ा हाकिम था और जो इसके खिलाफ विद्रोह कर रहा था। दक्कन के अभियानों की शुरुआत हुई। दक्कन मतलब दक्षिणी भारत। बरार, खानदेश और अहमदनगर के कुछ हिस्सों को भी अपने राज्य में अकबर ने मिला लिया। सफाविदों को हराकर कंधार पर कब्जा कर लिया। कंधार जो कि आपको पता है कि अब भारत का हिस्सा नहीं है, काबुल कंधार अफगानिस्तान के आस में है, तो वहाँ पर भी इसने क्या किया, कब्जा कर लिया। कश्मीर को भी अपने राज्य में इसने जोड़ लिया। पंद्रह सौ पचासी से सोलह सौ पाँच के समय अकबर के साम्राज्य का विस्तार हुआ। उत्तर पश्चिम में अभियान चलाए गए और पंद्रह सौ पचासी से सोलह सौ पाँच तक अकबर ने अपने साम्राज्य का उत्तर पश्चिम में विस्तार किया, यानी आप जो पाकिस्तान और लाहौर उसके आगे काबुल कांधार तक विस्तार किया। अब अकबर की ऊपर तो हमने सैन्य नीति पढ़ ली, अब प्रशासनिक नीति क्या थी? तो अबुल फजल द्वारा देखो अब बच्चों एक कई सारे आप जानते हैं कि जो राजा होते थे उनके दरबार में कुछ ऐसे साहित्यकार या लेखक हुआ करते थे जो उनके बारे में लिखे हैं, जिन्होंने कई रचनाएँ की हैं। तो अकबर के बारे में अकबर के नवरत्न थे जिनमें अबुल फजल एक थे और उन्होंने अकबरनामा लिखा था। तो अकबरनामा किसने लिखी? अबुल फजल ने। तो इस किताब में प्रशासन संबंधी जानकारी प्राप्त होती है। इसको थोड़ा हम बड़ा कर लेते हैं। हाँ, अब साम्राज्य, उस समय का साम्राज्य कई सूबे में बटा हुआ था। जैसे आज आज देखते हैं, आज भारत एक देश है तो भारत कई सारे राज्यों में बटा है, राज्य जिलों में बटे हैं, जिले ब्लॉक में बटे हुए हैं, ब्लॉक कई सारे ग्राम पंचायतों में बटे हैं। ऐसे उस समय क्या था, जो पूरा साम्राज्य था अकबर का वो सूबों में बटा था। सूबों के प्रशासनिक सूबेदार कहलाते थे। तो जैसे आज देखिए राज्य का मुख्यमंत्री प्रमुख मुख्यमंत्री होता है, सूबे का प्रमुख कौन होता था? सूबेदार होता था, जो राजनीतिक तथा दैनिक सैनिक दोनों प्रकार की जिम्मेदारी निभाते थे। अब तब के समय के जो राज्य सूबे होते थे वहाँ के सूबेदारों के पास भी सेना होती थी।
तो वह राजनीतिक और सैनिक दोनों अभियान ज़िम्मेदारी चलाते थे। प्रत्येक प्रांत में एक वित्तीय अधिकारी होता था जिसे दीवान कहते थे। यानी हर प्रांत जो सूबा हुआ करता था उसमें एक वित्तीय अधिकारी, जैसे आज आज के ज़माने में हर प्रदेश का एक वित्त मंत्री होता था, होता है, वैसे ही उस समय जो वित्त अधिकारी हुआ करता था उसको क्या बोलते थे? दीवान। प्रशासन में सहायक अन्य अधिकारी होते थे जैसे बख्शी, सैनिक वेतनाधिकारी। यानी प्रशासन में अब देखें बच्चों की अगर हम आज के जैसे प्रशासन से आप थोड़ा तुलना करेंगे तो समझ आ जाएगा। आज के प्रशासन में देखेंगे राज्य कोई है तो उसका प्रमुख मुख्यमंत्री होता है, कई सारे मंत्री होते हैं, आईएएस ऑफिसर, पीसीएस ऑफिसर होते हैं, बहुत सारा पूरा सिस्टम होता है, मंत्रालय होते हैं। तो ऐसे उस समय क्या होता था, बख्शी जो कि सैनिकों को वेतन देने का अधिकारी हुआ करता था, जो सैनिक चीज़ें देखता था। सदर यानी धार्मिक एवं धर्मार्थ में किए जाने वाले कार्यों का मंत्री हुआ करता था। फौजदार, फौजदार सेनानायक होता था और कोतवाल नगर का पुलिस अधिकारी होता था। तो ये सब जो है उस समय के प्रशासन के संचालक में प्रमुख अधिकारी पद थे। इनके नाम याद कर लीजिए कि सूबेदार कौन होता था, बख्शी कौन होते थे, सदर क्या था, फौजदार कौन थे, कोतवाल कौन थे। इसे आप नोट कर लीजिए, अपने नोटबुक में इन्हें नोट कर लीजिएगा। अब धार्मिक नीति क्या थी अकबर की? तो अकबर की, अकबर ने सुलह कुल की नीति का आरंभ किया। यानी ये सहिष्णुता, सहनशीलता की यह धारणा अपने अनुयायियों के मध्य भेदभाव नहीं करती थी। यानी ये जो है सुलह कुल की नीति का मतलब यह है कि उसके अनुसार वो जैसे इस कोई मतलब इस्लाम है, इस्लाम मानने वाला अकबर है, लेकिन वह किसी विशेष धर्म के प्रति असहिष्णुता नहीं रखता और सभी उसके लिए सभी धर्म क्या है, बराबर हैं। इसका केंद्र बिंदु थी नीतिशास्त्र की एक व्यवस्था। यानी सुलह कुल की जो नीति थी उसकी केंद्र बिंदु नीतिशास्त्र। वो क्या था कि जो सर्वत्र लागू की जा सकती थी, जिसमें केवल सच्चाई, न्याय और शांति का बल था। यानी कि इसकी जो नीति थी उसमें क्या था कि सच्चाई का बल था, यानी धर्म जो है किसी धार्मिक ग्रंथों से नहीं बल्कि जो उसके नीति शास्त्र थे उनसे चलते थे। यानी सबको, सभी सच्चाई का पालन करें, सबके साथ न्याय हो और सारे समाज में शांति बनी रहे। तो ये सुलह कुल की जो उसकी नीति थी उसका केंद्र बिंदु था नीतिशास्त्र और उसके ये मुख्य बिंदु थे। अब हम पढ़ते हैं क्रियाकलाप। बच्चों अब हमने तो अकबर के बारे में पढ़ लिया, अकबर के सैन्य अभियान के बारे में पढ़ लिया, प्रशासन के बारे में पढ़ लिया, धार्मिक नीति के बारे में पढ़ लिया। अब क्या पढ़ते हैं कि आपको अपने अध्यापक या परिवारजन की सहायता से अकबरनामा एवं उससे जिल्दों में दिए गए विषयों में जानकारी एकत्र कीजिए।
तो ये आपको करनी है। उसके नीचे हम यहाँ पे प्रश्न देखते हैं, अकबर की धार्मिक नीति की विशेषता बताइए। तो क्या लिखेंगे? अकबर की धार्मिक नीति क्या थी? सहिष्णुता पर आधारित थी। इसका केंद्र बिंदु क्या था? नीति शास्त्र था। अकबर के प्रशासन की विशेषता क्या लिखेंगे? तो लिखेंगे अकबर का प्रशासन सूबों में बटा था। साम्राज्य किसमें बटा था? सूबों में। सूबे का प्रमुख सूबेदार हुआ करता था और इसके लिए कई अन्य पदाधिकारी हुआ करते थे। आपको इतना ही लिखना है। तो ये प्यारे बच्चों, आपके सातवीं क्लास की मुग़ल साम्राज्य में जो सम्राट अकबर है उससे संबंधित वर्कशीट यहीं समाप्त हुई। आशा है ये आपको काफ़ी पसंद आई होगी। इस वीडियो को आप अपने दोस्तों तक भी शेयर करें और, और भी अगली वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिए ताकि हम जैसे ही नई वीडियो डालें आप तक वो पहुंच जाए। बहुत बहुत धन्यवाद।